कोरोना संक्रमण को लेकर लोगों में ना पहले जैसा खौफ है, ना ही पहले जैसी प्रशासन की सख्ती कहीं नजर आ रही है। हालांकि दिग्रस तहसील में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी का दौर दोबारा शुरू हो चुका है, जहां रविवार तक तहसील के आष्टा ग्राम के चार लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद कोरोना मरीजों की संख्या 75 दर्ज की गई। वहीं सोमवार को कोविड केयर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने बताया कि संभाजीनगर, भारतनगर, नागोबा मंदिर परिसर, चमनपुरा, देवनगर सहित राहटी ग्राम, मांडवा ग्राम से कुल 15 लोगों की रिपोर्ट्स पॉजिटिव आई है। वहीं हरसुल ग्राम के एक शख्स की रैपिड एंटीजन टेस्ट में रिपोर्ट पॉजिटिव आने से आज कुल 16 मरीज पॉजिटिव पाए गए हैं। इस बीच पोहरा देवी गांव का एक मरीज पॉजिटिव से निगेटिव होने की खबर भी मिली है, जिसके बाद इस समय कुल कोरोना मरीजों की संख्या 90 हो चुकी है। मालूम हो कि सोमवार को पंचायत समिति से 33 सहित शहर के विभिन्न इलाकों के 13 नागरिकों के स्वैब सैंपल लेकर कुल 50 सैंपल को यवतमाल टेस्ट के लिए भेजा गया। कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रादुर्भाव के बावजूद भी जनता में खौफ नजर नहीं आ रहा। बाजार शाम पाँच बजे तक खुले हैं। लोग अपने रोजगार और कामों में व्यस्त भी है, जो कि एक सकारात्मक बात जरूर है। फिर भी बढ़ते कोरोना मरीजों के मामलों को देखते हुए फिजिकल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजर का इस्तेमाल और भीड़ भाड़ से बचने के साथ ही मास्क का उपयोग जारी रखना सभी के लिए जरूरी है। INBCN News के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।